नमस्कार, मैं हूँ रज़िया बेगम। ये कोई वॉर जोन नहीं है कि आप वहाँ से बम फेंकोगे और मैं यहाँ से मिसाइल फेंकूँगी, लेकिन कुछ चीज़ों का जो है क्लैरिटी होना भी बहुत ज़रूरी है। जितनी आ, मेरी प्रोफेशनल करियर हो चुकी है उतना तो आपका उम्र भी नहीं हुआ है अभी। यूट्यूब अभी अभी अंडमान में आया है, हार्डली दो ढाई तीन साल ही हो रहा है, लेकिन क्या इससे पहले अंडमान अंधकार में था? अंडमान में जिन मुद्दों को उठाया जा रहा था बड़े बड़े पत्रकारों द्वारा, नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे जो अवार्ड विनिंग पत्रकार है, जिनका कनेक्शन नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे है, जिनके लिखे हुए रिसर्च कर कर लिखे हुए जो आर्टिकल्स है उनको डॉक्यूमेंट्री बनाया जा रहा है, उसका ये सोचकर कि इन्होंने कोई गलती नहीं की होगी, इनका जब भी जो भी पब्लिकेशन होता है फुल रिसर्च के साथ होता है, तो ऐसे बड़े पत्रकार है, तो यूट्यूब से पहले ये कैसे चल रहा था? बाकी का छोड़ दे, और अगर मेरे करियर को देखें तो ये मोर देन फिफ्टीन इयर्स हो चुका है। अंडमान एडमिनिस्ट्रेशन में कोई भी ऐसा ऑफिसर नहीं है जो ये कहे कि मैंने उनसे सवाल नहीं पूछे। ऑफिसर्स के साथ साथ जो सिटिंग एलजी है अभी, उनसे भी मैंने सवाल पूछे हैं। ऐसे ज़मीनी स्तर का कोई भी मुद्दा नहीं है जिसे मैंने एड्रेस नहीं किया हो। और अंडमान में आज ये हाल है कि इतने मेल के बीच में मैं एक ही फीमेल मीडिया पर्सन हूँ, जर्नलिस्ट हूँ, जो काम कर रही हूँ। ग्राउंड लेवल पे मैं रिपोर्टिंग कर रही हूँ, ट्विटर में एक्टिव हूँ, सोशल मीडिया में एक्टिव हूँ और यूट्यूब में अपने न्यूज़ को बाकायदा रेगुलरली अपलोड कर रही हूँ। मैंने अपने आप को यूट्यूब में कब स्विच किया? जब मैंने देखा कि प्लेटफॉर्म बदल रहा है, लोग अब प्रिंट मीडिया से ज़्यादा सुनना पसंद करते हैं, डिजिटल की तरफ जा रहे हैं, तब मैंने अपने आप को स्विच किया है यूट्यूब में। एक लेडी की ज़िंदगी आप चेयर में बैठकर ऐसे ही कुछ भी बोलकर नहीं हो जाता है, उनको परिवार, घर और अपने प्रोफेशन को बखूबी चलाना पड़ता है, टाइम निकालना पड़ता है हर चीज़ के लिए। और ये सिर्फ मेरा प्रोफेशन नहीं है, ये मेरा पैशन है, इसी वजह से मैंने इसे चुना है। तो जो एलिगेशन आपने बेतुका लगाया है कि आठ महीने में मैंने क्या किया है, तो मैं आपको कहती हूँ कि बीस साल में, पंद्रह साल में मैंने क्या किया है, उसको खंगालिए, जिसका आपको नॉलेज ही नहीं है। डिबरेट के मैटर में जब पुलिस हमें रोक रही थी, हर तरह से बच्चे प्रोटेस्ट में थे और हर तरह से रोका जा रहा था, और जब राजनिवास का घेराव किया जा रहा था, तो हम ही वो मीडिया थे जिन्होंने बढ़ चढ़कर जो है उनका सपोर्ट किया, समर्थन किया और हम रोड में उतर कर आए जब हमें पुलिस द्वारा रोका भी जा रहा था। तो हिम्मत की अगर बात कहते हैं करते हो तो हिम्मत तो हमारे अंदर बहुत ज़्यादा है और इसमें कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। अब चलो आप पे आते हैं। आपको तो अंडमान में आए जुमा जुमा चार दिन हुआ है, आपने अंडमान का ठीक से सांस भी नहीं लिया, आपने ऑक्सीजन ही नहीं लिया है और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ने लगे हो। अभी तो अंडमान का मौसम अच्छा है, लोग ऑक्सीजन ले रहे हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहे हैं, लेकिन आपका अगर कहे तो आप कार्बन डाइऑक्साइड ही ले रहे हो और कार्बन डाइऑक्साइड ही छोड़ भी रहे हो।
जो कि पूरा का पूरा वातावरण को दूषित कर रहा है, जहरीला बना रहा है। दूसरा, आप खड़े होकर बार बार बोले जा रहे हो, बोले जा रहे हो। मैंने चैनल का नाम एक बार भी नहीं लिया है, लेकिन News Aap Tak आप तक का एक छोटा सा बच्चा जो चैनल में उड़ने की कोशिश में है, फिराक में है कि वो उड़ते रहे, कह रहा है कि मैंने तो ये बात कही, मैंने तो वो बात कही, मैंने तो ऐसा कह दिया, मैंने तो वैसा कह दिया। तो सीधे शब्दों में एक ही बात कहूंगी, जो तुम्हारी उम्र नहीं है उससे ज़्यादा मेरा प्रोफेशन हो गया है। तो आप लोग जो ये कह रहे हो ना, मैंने मुद्दा उठाया, मुद्दा उठाया, मुद्दा उठाया, तो पहले आप अपने चैनल का इतिहास उठाकर देख लीजिए। जितना एलिगेशन आपके चैनल पे लगा है उतना एलिगेशन आज तक किसी भी न्यूज़ चैनल पे नहीं लगा है। पैसा लेकर न्यूज़ दिखाने का, पैसा लेकर न्यूज़ छुपाने का। अगर पॉलिटिकल पार्टीज का न्यूज़ दिखाते हैं तो लोगों का कहना है, ये तयशुदा है कि बोलेंगे कि शायद उसका झुकाव इसकी तरफ लग रहा है, नहीं नहीं इसकी तरफ लग रहा है, शायद हो सकता है उसकी तरफ है, ये तयशुदा है। लोग अपने अपने हिसाब से जो है एक विचार बनाते हैं, लेकिन कभी किसी ने ये नहीं कहा कि Mirror Andaman ने ये न्यूज़ चलाया है और पैसे लेकर इसको जो है रोक दिया है, और ना ही किसी और चैनल पे इस तरह के एलिगेशन आज तक लगे हैं जो आपके चैनल पे लगा है। आप थोड़ा अपने चैनल का इतिहास देखिए, शराब का, ज़मीन का, पेट्रोल का, जाने कितने न्यूज़ बनाए गए, लेकिन उसका दूसरा एपिसोड आज तक नहीं आया, क्योंकि सेटलमेंट हो जाता है ना। और लोग ऑन कैमरा आकर बोलने लगे कि हमसे जो है पैसे मांगे जा रहे हैं इस न्यूज़ चैनल द्वारा। अब सबसे इंटरेस्टिंग बात ये देखिए, जिस बंदे का आप इंटरव्यू ले रहे हो वो वही बंदा है जिसने सबसे ज़्यादा एलिगेशन पैसे खाने का, न्यूज़ छुपाने का एलिगेशन आपके चैनल के ऊपर लगाया है, जो सोशल मीडिया में अभी भी अवेलेबल है, उनके यूट्यूब चैनल में, ट्विटर में, साथ ही साथ मैं कुछ यहाँ पे पोस्ट लगा भी रही हूँ, देख लीजिए आप भी। उनके चैनल पे जाइए, पुराने न्यूज़ क्लिपिंग को उठाइए, डंके के चोट में कहते हुए नजर आएंगे कि News Aap Tak पैसे लेकर न्यूज़ चला रहा है और छुपा रहा है। और मज़े की बात यह है कि आज वही आदमी उसी चैनल पे आके बोल रहा है कि दूसरे चैनल क्या कर रहे हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा, बायस्ड होके काम कर रहे हैं। और ये मेनलैंड से इंपोर्ट किया हुआ एंकर ये बोल रहा है कि मैं तो अंडमान की समस्या को सुलझाने का कोशिश कर रहा हूँ, प्रयास कर रहा हूँ। तो सुन लो कान खोलकर, पहली बात, तुम अंडमान को जानते ही नहीं हो। अब पत्रकार होने के कारण तुम्हारी जिम्मेदारी क्या बनती है? पहले तो तुमने कहा कि मुझे इंफॉर्मेशन मिला था जिसे मैंने बिल्डअप करके कह दिया। पत्रकारिता में बिल्डअप कैसे होता है ये थोड़ा बताइए मुझे। पत्रकारिता में जो आपको जानकारी मिलती है वो वैसे ही जानकारी को आपको जनता के सामने प्रेजेंट करना होता है, रखना होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें, एक गाड़ी आई, बिल्ली रोड क्रॉस कर रही थी और गाड़ी ने बिल्ली को मार दिया।
ये हुआ एक एग्ज़ाम्पल के तौर पे एक एक खबर कि गाड़ी ने बिल्ली को मार दिया। सिंपल सा अब बिल्डअप क्या होता है वो देखिए आप। मैं बताती हूँ बिल्डअप कैसे करते हैं। जिसने, जिस तरह का अल्फाज इसने यूज़ किया ना बिल्डअप वो भी, वही मैं भी इस्तेमाल कर रही हूँ। बिल्डअप क्या होता है? बिल्डअप ये होता है कि गाड़ी आ रही थी, बिल्ली रोड क्रॉस कर रही थी, गाड़ी बिल्ली पे चढ़ गई, बिल्ली को लगा, बिल्ली को फ्रैक्चर हो गया, बिल्ली का पूरा परिवार आ गया, सब रोड में रोने लगे, बिल्ली दर्द से तड़प रही थी और गाड़ी से जब ड्राइवर उतरा तो हमने देखा कि भाई गाड़ी से जिसने बिल्ली को मारा है वो मुसलमान था। इस मुसलमान ने एक बिल्ली को मार दिया, इसे कहते हैं बिल्डअप, और जो कि आपने किया है। ये तो हुआ पहला हिस्सा। चलिए अब दूसरे पे आते हैं। दूसरा है सर्वे वाला। तो आपने कहा जो सर्वे सर्वे का बात है मैंने किया था, उसमें थोड़ा सा करेक्शन था, वो सर्वे जो है ऑफिशियल गवर्नमेंट सर्वे नहीं था। तो चलो अच्छा मैंने ये मान लिया, ये तो हकीकत भी है कि गवर्नमेंट सर्वे नहीं हुआ है। अनऑफिशियल सर्वे कौन सा है वो बता दीजिए, उसका डाटा लेकर आइए, हम भी तो देखें कि अनऑफिशियल सर्वे होता कैसा है। सर्वे का सीधा साधा मतलब होता है वन टू वन इंटरेक्शन और पब्लिक के पास जाकर डाटा कलेक्ट करना। एसी चैम्बर के अंदर बैठकर ऐसे ही बोल देंगे तो ये सर्वे नहीं होता है। आप अगर अपने न्यूज़ चैनल पे कुछ कह रहे हो, अपलोड कर रहे हो, सर्वे वर्ड का इस्तेमाल कर रहे हो, तो सर्वे का मतलब है डोर टू डोर लोगों तक पहुंचना, वन टू वन लोगों से बात करना, जनगणना करना, इंटरेक्शन करना और डेटा कलेक्ट करना। जो भी एजेंसी करती है वो पूरे जांच के साथ डेटा कलेक्ट करती है, वेरीफाई करती है और क्लियर होता है कि ये सही जनगणना हुआ है। आप चैनल में कुछ भी चला रहे हो कि पहले बोल रहे हो कि सेंसस हुआ है, उसके बाद बोल रहे हो कि नहीं गवर्नमेंट डाटा नहीं है, लोग आधे से ज़्यादा तो परेशान है कि भाई घर पे तो कोई आया नहीं, तो फिर ये सेंसस कैसे हो गया, कब आया, क्या हुआ, ये बोल क्या रहा है ये चैनल वाले। तीसरी चीज़ पे आते हैं। तीसरा आपने कहा कि क्या धर्म की राजनीति होती है, फिर कह रहे हो मैंने तो थोड़ा सा कह दिया कम्युनिटी के बारे में, यहाँ पे तो कम्युनिटी के लोग अटैक करने लगे हैं। तो आप बताइए आखिरकार इंटरव्यू किसका चल रहा है? इंटरव्यू उसका चल रहा है जो शुरू से बंगाली कम्युनिटी को एक होना है, एक होना है, साथ आना है कहते जा रहा है। वो ये नहीं कह रहा है कि अंडमान का आइलैंड का मुद्दा है, बेसिक नीड्स को लेकर बात करनी है, आप लोग आइए, आप लोग हमसे जुड़िए, हम बताएंगे कि किस तरह की परेशानी है, हमें एक साथ होकर आइलैंड को बचाना है। ये बात तो वो नहीं कह रहा। चाहे बंगाली हो, मुस्लिम हो, क्रेन हो, तमिल हो, तेलुगु हो, निकोबारी, चाहे कोई भी कम्युनिटी के हो, आप लोग जुड़िए हमारे साथ। आपके मुद्दे क्या है, परेशानियां क्या है, आप आइए हमसे बखूबी बोलिए, हम सुनने के लिए तैयार हैं और मिलजुल कर हम लड़ेंगे हमारी मांगों को लेकर। ये तो वो नहीं कह रहा।
अलग से देखा जाए तो एक कम्युनिटी को टारगेट कर रहे हो, एक ही राग में आप गाना गा रहे हो, सामने वाले को माइक दे रहे हो और खुश भी हो रहे हो क्योंकि उसने भी उसी राग पे गाने गाया है। ऐसे लग रहा है कि आपके मन में था कि मैं ये धुन गा रहा हूँ तो सामने वाला भी वही धुन गाए, वो भी उसी धुन में गाना गा रहा है। एक प्लेटफॉर्म, दो लोग, वो भी वो दो लोग जो एक ही बात से बखूबी सहमत है। ये सब करने का फ़ायदा और नुकसान क्या हो रहा है? कुछ भोले भाले लोग जिनको जानकारी नहीं है कि आखिरकार चल क्या रहा है, उनको बहलाया फुसलाया जा रहा है, उनको जो है गलत फहमियों का शिकार बनाया जा रहा है और उन्हें गुमराह करने की कोशिश की जा रही है। अच्छा है कि अंडमान के लोग पढ़े लिखे हैं, उनको मालूम है कि उनके कंधे के ऊपर एक सर है, सर के अंदर एक दिमाग है और इस दिमाग का इस्तेमाल करना है। अब ये बंदा जो मेनलैंड से इंपोर्ट होके आया है वो कह रहा है कि मैंने इतने स्टेट में कवरेज किया, मैंने इतने स्टेट्स की रिपोर्टिंग की। वहाँ की संस्कृति, वहाँ का कल्चर, वहाँ के लोगों का सोचने का अंदाज अलग हो सकता है और अलग है भी। ये वही हिंदुस्तान है जहाँ पर हिंदू मुस्लिम मिलकर आज़ादी की लड़ाई लड़ी थी और ये वही अंडमान है जहाँ पर हिंदू मुस्लिम को कैदी बनाकर लाया गया था और एक साथ कैद खाने में वो उनको रखा गया था और वो मिलकर एक दूसरे को दर्द को बांटकर वो रह भी रहे थे। कुछ चुनिंदा लोग प्लेटफॉर्म का जो है गलत इस्तेमाल कर रहे हैं और लोगों को गुमराह करने की कोशिश की जा रही है लगातार। प्रोफेशनली अगर आपने मुझे कहा है तो पंद्रह साल का जो मेरा करियर है, पंद्रह से ज़्यादा साल का जो मेरा करियर है, मेरा इतिहास है, पहले उसे खंगालिए, उसे पढ़िए, उसे जानिए कि क्या है, उसके बाद मुझसे बात कीजिए कि कैसे है, क्या है, क्यों कह दिया, कैसे कह दिया, उसके बाद मुझसे बात करने के लिए आइए। दूसरी चीज़, अपने ज़बान पे ज़रा लगाम रखिए बोलते वक्त, सोच के बोलिए कि आखिरकार क्या बोल रहे हो, क्योंकि आपको इसका जवाब देना ही पड़ेगा जिन चीज़ों का, जिन अल्फाजों का आपने इस्तेमाल किया और जिन चीज़ों को लेकर आपने बात की है और जिन चीज़ों का आपने इल्ज़ाम भी लगाया है। अब दूसरी चीज़ भी आती है, एक अंडमान की बेटी में बेटी ने यूपीएससी क्लियर किया है। आप सभी ने व्हाट्सएप में देखा होगा कि उसने यूपीएससी क्लियर किया है। तो इसको हम तीन एंगल से देखते हैं। एक माँ बाप के लिए एक बेटी ने यूपीएससी क्लियर किया है, उस उनका नाम रोशन किया है। एक कम्युनिटी के लिए जो है उनकी बेटी ने जो है यूपीएससी क्लियर किया है और आइलैंड के लिए जो है आइलैंड की बेटी ने जो है यूपीएससी क्लियर किया है। तो ये प्राउड मोमेंट है हर एक के लिए। ये देखने का नज़रिया होता है। और अगर आप में से लोग बोलने लगोगे तो आप बोलेंगे कि ऐसे कैसे हो गया, ये मोपला कम्युनिटी की लड़की यूपीएससी कैसे क्लियर कर दी, इसे कैसे हो गया, इसने ये कैसे कर दिया, इतने मार्क्स क्यों। तो देखने का नज़रिया बनता है कि लोग देख किस तरह से ले। उस लड़की के आस पड़ोस के लोग खुश हैं कि भाई हमारे सामने जो पैदा हुई, हमारे हाथों में जो पली, उस बच्ची ने नाम रोशन किया है, हमें प्राउड फील कराया है। माँ बाप खुश है, दोस्त खुश है, रिश्तेदार खुश है। लेकिन देखने का नज़रिया मायने रखता है कि आप किस नज़र से देखते हो। आपको हिंदू और मुस्लिम बनाकर देखना है तो ये डिपेंड करता है कि आप किस एंगल से देखते हो, नज़रिया मायने रखता है। अब जो बंदे का आप इंटरव्यू ले रहे थे ना, उस पर थोड़ा फिर आ जाते हैं। वो बंदा बहुत बोल रहा था, उसके चैनल में ही देखिए कि मैं बहुत बिजी हूँ, मैं यूपीएससी प्रिपरेशन कर रहा हूँ, मैं दिन को पढ़ रहा हूँ, रात को पढ़ रहा हूँ, सुबह पढ़ रहा हूँ, शाम को पढ़ रहा हूँ, मेरे पास बिल्कुल वक्त नहीं है, मैं इतना बिजी हूँ कि मुझे सांस लेने की फुर्सत नहीं है। बहुत सारी चीज़ें वो बोल रहा था। जो इतनी सारी चीज़ें अपने ही यूट्यूब चैनल में अपलोड कर ही रहे थे, तो ज़रा वो भी बता दे, उनका तो लास्ट अटेम्प्ट था, क्या हुआ रिजल्ट? रिजल्ट भी बता दो यूट्यूब चैनल के थ्रू। छोटी छोटी चीज़ों को यूट्यूब में बनाकर डाल रहे थे कि लास्ट अटेम्प्ट है, मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ, किसी भी बार किसी भी हाल में मुझे क्लियर करना है, क्योंकि एज क्रॉस हो रही है, चार से पाँच मेरा अटेम्प्ट हो गया है। तो आप बता दीजिए, अटेम्प्ट तो किए, रिजल्ट क्या है? रिजल्ट भी थोड़ा अपलोड कर दीजिए यूट्यूब में। देखिए, मेरे लिए तो क्लियर था कि मैंने जर्नलिज्म को चुना और जब से चुना है उसी पे अड़ी हूँ, और मुझे किसी ने फोर्स नहीं किया था कि आपको जर्नलिस्ट ही बनना, ये मेरा खुद का डिसीजन था और जिसे मैंने चुना है और उसे बखूबी मैं निभा सकूँ, यही मेरा प्रयास रहता है। तो मेरा प्रोफेशन मेरी मर्जी थी, मैंने पढ़ाई की, मैं इसमें चल रही हूँ। आप तो यूपीएससी में थे, आप तो बिजी थे कि भाई मुझे यूपीएससी क्लियर करना है, मुझे ये बनना है, वो बनना है, मैं ऐसे करूँगा वैसे करूँगा। तो फिर आपने अपना प्रोफेशन क्यों स्विच किया? सीधे यूपीएससी से पॉलिटिशियन, एमपी कैंडिडेट। जिस बंदे ने अपने इलाके का एक मेंबर का चुनाव भी नहीं लड़ा, वो सीधे साधे सीधे एमपी इलेक्शन के लिए खड़ा हो गया। अभी इलेक्शन के लिए एमपी कैंडिडेट में खड़ा तो हो गया, लेकिन माहौल को जो है पूरी तरह से खराब करने का भरपूर प्रयास किया जा रहा है। जहर फैलाने के अलावा ये अभी फिलहाल कुछ नहीं कर रहा है। अगर अंडमान का मुद्दा होता, इस बंदे ने ऑफकोर्स अंडमान का मुद्दा उठाया है और लोग बखूबी इसे पसंद करते थे, लेकिन आज अगर हम कहें तो अंडमान के मुद्दे को छोड़कर ये सिर्फ हिंदू मुस्लिम करने में जो है व्यस्त है। जो कम्युनल हेट्रेड, कम्युनल एंगल आप ला रहे हो ना, इसका जवाब आपको Mirror Andaman या रजिया और नहीं देने वाली, इसका जवाब आपको जनता देगी बहुत जल्द। 19 अप्रैल को जो वोटिंग होगी, जो इलेक्शन होगा, उसमें जनता आपको जवाब देगी कि जनता धर्म की राजनीति चाहती है या जनता अंडमान के सौहार्द को, माहौल को ख़राब नहीं होने देती, वो डेवलपमेंट और आम जनता के मुद्दों को लेकर बात करना चाहती है, उसको लेकर वोट करना चाहती है। ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और आप गलती से अगर बहुमत से जीत गए तो हम भी मान लेंगे कि आप धर्म की राजनीति पे जो उतरे हो, अंडमान की जनता भी वही चाहती है। और अगर गलती से कोई और जीतता है, चाहे वो कोई पार्टी वाला हो या इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हो, और वो अगर मुद्दे पे जीतता है, तो आपको बखूबी समझ जाना चाहिए कि अंडमान की जनता आपकी बुरी गंदी राजनीति नहीं पसंद करती। उनके अंदर दिमाग है वो, और वो अपने परेशानी और आम मुद्दों पे बात करना और वोटिंग करना जानती है।
और आपकी गंदी राजनीति को वो रिजेक्ट कर रहा है, एक्सेप्ट नहीं करने वाले। अब उस चैनल के इम्पोर्टेड रिपोर्टर के लिए भी एक जवाब है। नेशनल लेवल पे न्यूज़ लिखकर मैं भी भेजती हूँ और बाकायदा मेरा न्यूज़ पब्लिश भी हुआ है। आज भी कनेक्टेड हूँ कई सारे नेशनल मीडिया के जर्नलिस्ट के साथ, अपडेट्स देते रहती हूँ, ये मुझे मालूम है। ऐसा नहीं है कि जुम्मा जुम्मा चार दिन हुए हैं मुझे यूट्यूब खोल के या मीडिया में आकर ऐसे ही माइक उठा के मैंने शुरू नहीं किया है जर्नलिज्म, बाकायदा मैंने काम किया है। हमारे गुरु भी ऐसे हैं जिन्होंने 30 से 40 साल जो है पत्रकारिता में अपनी पूरी ज़िंदगी लगा ली। कुछ ऐसे हैं जो इस दुनिया में भी नहीं है अब, जिनको अंडमान और अंडमान के हर ऑफिसर, चाहे वो अभी प्रेजेंट हो, वो सुने होंगे, और जो यहाँ से चले गए हैं वो बखूबी जानते हैं कि कैसे कैसे पत्रकार रहे हैं, बेबाक होकर सवाल पूछते थे। जाइए कुछ लोगों के नाम पता करिए, ट्विटर में खंगालिए कि किस तरह की जर्नलिज्म उनकी थी और किस तरह से अफसरों को जवाब दिया करते थे, पॉलिटिशियन से सवाल किया करते थे। थोड़ा सा खंगालिए, अंडमान के, अंडमान में हो, अंडमान के बारे में कर रहे हो ना, तो पत्रकारिता जगत में कौन कौन है, किस किस तरह से सवाल पूछते थे, कौन कौन बड़े जर्नलिस्ट हैं और किस किस तरह से उन उन पे जो है एक्शन लिया गया है, उनके जवाब पूछें उनके बेबाकी के लिए, तो वो भी ज़रा पता कर लीजिए आप। हमें अपने पत्रकारिता में कॉम्प्रोमाइज़ करना नहीं सिखाया है, बेबाकी से सवाल पूछना, बेबाकी से जवाब देना और अपने काम को जो है ईमानदारी से करना, हमने ये सीखा है हमारे सीनियर से। तो पत्रकारिता का एक बेसिक रूल है, मैं वो भी बता देती हूँ कि आप ही के चैनल के एडिटर ने एक बार कहा था कि जब से मैंने अंडमान में पत्रकारिता शुरू की है, जब से मैं जर्नलिज्म कर रहा हूँ, अंडमान में एक डर का माहौल है। तो ज़रा पूछ लीजिए और मेरे वीडियोस को खंगालिए, मैंने उसका भी जवाब दिया है कि पत्रकार का काम डराना नहीं होता है, ये मैंने जवाब दिया है और आप ही के एडिटर को दिया है जब उसने ये कहा है। मुझे काउंटर करने में और बेफिजूल के जो न्यूज़ अपलोड किए जाते हैं और जो गलत होता है या कम्युनल हार्मनी को ख़राब करने की जब एफर्ट किया जाता है, तो इसके लिए जवाब देना मेरी जिम्मेदारी बनती है और मैं देती रही हूँ, आज भी दे रही हूँ, आगे भी देती रहूँगी। और आज माइक लेकर एक बच्चा, जिसे मैं पत्रकार तो कह ही नहीं सकती, घूम रहा है चारों तरफ, हिंदू है, मुस्लिम है, क्या है, कम्युनल है, मोपला है, क्या कर रहे हो, सीख लो जर्नलिज्म क्या होता है करके। भाई मैंने तो जस्ट बिल्डअप कर दिया, मैंने तो बिल्डअप करके बोल दिया। इस तरह के अल्फाज जर्नलिज्म में नहीं होते कि बिल्डअप कर दिया और बिल्डअप में आप लगे रहे हो और बिल्डअप में आप जो है माहौल ख़राब कर रहे हो। तो सीधे शब्दों में कहूँ कि पत्रकारिता में कोई बिल्डअप नहीं होता है। पत्रकारिता में जो मुद्दा होता है उसे आसान शब्दों में जनता तक पहुंचाना ये हमारा काम है, ताकि जनता उसे आसानी से समझ सके। उसमें एक्स्ट्रा फिटिंग लगा के बिल्डअप करने का कोई मतलब नहीं होता है। तो ये जो गंदगी मची है, ऑफ कोर्स मुझे मालूम है कि इसकी बदबू हर किसी के नाक तक तो पहुंच ही चुकी होगी। ऑर्गेनाइजेशन से हमारी उम्मीद है कि इसका जवाब दे और आम जनता से भी हम यकीनन ये उम्मीद करते हैं कि आप पर आप भी खुलकर आइए और सामना सामने आकर बोलिए जो गंद मचाया जा रहा है, इस पर बोलिए, बोलना ज़रूरी है। हमारे द्वीप समूह में बोलना ज़रूरी है, जो गलत हो रहा है उस पर बोलना हमारा हक बनता है। बहुत ज़्यादा हो रहा है और इस चीज़ों को रोकना और अपने हक के लिए, अपने द्वीप समूह के जो शांति है, पीस है, हारमोनी है, उसको बचाने के लिए बोलना ज़रूरी है, ताकि जो इंपोर्ट कर कर लोगों को लाया जा रहा है, जो बिल्डअप करके बातें बोल रहे हैं, उसे रोका जा सके, ताकि हमारे द्वीप समूह को जो मिनी इंडिया कहा जाता है, जो पीस, जो हारमोनी है, इसे बचाए रखा जा सके। तो कुछ और नए विषयों को लेकर हम आपसे फिर से रूबरू होते हैं।